फार थार्ड यर मैथमेटिक्स आपकी जो है हम लोग पेपर वन और उसमें जो है यूनिट वन ठीक है उसमें हम लोग कि चेप्टर जो है कर रहे हैं समूँ ठीक है इस्में कर रहे हैं समूँ तो यहां पर जो है कि होगा कि समूब का जो है पार्ट जो है आप जानते हैं कि मैंने पूरा करा दिया था ठीक है उसमें जो है मैंआपको जो है multiplication modulo N ठीक है वो मैं आपको यहाँ पे करवाऊंगी और इसके बाद जो है आपके chapter जो है वो पूरा हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे जो है हमने सम्शेश modulo N का योग हमने कर लिया था आज हम लोग करेंगे सम्शेश modulo N का गुणन ठीक है अब यह जो है क्या बोलते है इसको multiplication multiplication modulo N क्या बोलते है multiplication modulo N यदि N एक धन पूरांक है N यदि धन पूरांक है तथा किनी दो किनी दो पूरांको A B के लिए किनी धन पूरांको A B के लिए A इंटू B हम लोग कैसे लिख सकते है NQ प्लस R जहां पर R की value यह तो 0 के बराबर होगी N से छोटी होगी यानि कि 0 और N के बीच में होगी लेकिन 0 के बराबर होगी तो जो यह R जो है R को A तथा B का सम्षेश modulo N का गुणन कहते है अब देखेंगे कि अगर मैं यहां पर इस तरह से लिखते हूं A और यहां पर multiplication के लिए जो है N B is equal to क्या होगी का R ठीके? लेकिन कुछ जो है condition के हिसाब से देखेंगे कि अगर A B का गुणा जो है अगर N से छोटा है अगर A B का गुणा जो है N से छोटा है तो यह A इंटू B होगा ठीके? यह A इंटू B होगा जब जो है यह A B का मान जो है वो क्या होना ची? N से छोटा हो N से छोटा हो और यह R होगा जब A B कमान जो है वो N से बड़ा होगा ठीक है एबी कमान N से बड़ा होगा तो यहाँ पे जो है और कुछ नहीं करते हुए मैं सीधा यहाँ पे एक ग्रूप ले रही हूँ और यह जो है एक ग्रूप लेते हैं G is equal to 1, 2, 3, 4, multiplication modulo 5 के लिए एक ग्रूप है ठीक है एक ग्रूप है चलिए किस तरह से तो टेबल बनाते हैं यहाँ पे पहले multiplication modulo 5 1, 2, 3, 4 यहाँ पैसे 0 भी आता है लेकिन हम लोग जो है 0 यहाँ पे नहीं लिखेंगे क्योंकि हमारी संक्रिया क्या है गुणन है ठीक है तो उसमें सभी वैसे भी element जो है वो क्या आ जाएंगे 0, 0 आ जाएंगे ठीक है तो एक का गुणा एक के साथ करते है तो एक ही आता है एक का गुणा दो के साथ दो 3 के साथ करेंगे तीन और चार, फिर दो का गुणा एक के साथ दो, तीन का गुणा एक के साथ, चार का गुणा एक के साथ तो चार यह आता है, ठीक है, अब यहां से स्टार्ट करते हैं, दो का गुणा दो के साथ करते हैं, चार आता है, तो चार यहां पर है, तो यह चार आ जाएगा, लेकिन 2 का गुणा अगर हम लोग 3 के सार करते हैं तो आप जानते ना गुणा क्या आ जाएगा 6 ठीक है 6 लेकिन 6 जो है किसके बराबर होता है वो 1 के बराबर होता है ठीक है 6 का मान जो है किसके बराबर होता है क्यों क्योंकि मोडिलो 5 अब ये मोडिलो 5 का मतलब क्या है यानि कि 5 जो 6-1 तो हम लोग जो है किया लिखेंगे 6 नहीं लिखेंगे क्या लिखेंगे एक लिखेंगे हैं तो आप जानते हैं कि 8 आता है और 8 जो है किसके बराबर होगा 8 जो है वो 3 के बराबर होगा क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि 5 जो है वो 8-3 को पूरी तरह से डिवाइड करता है क्योंकि 8-3 कितने होते है? 5 ठीके? तो यहाँ पे जो है यह क्या होगा? 3 ठीके? फिर जो है 3 गुणा 2 फिर से आगया 6 यानि क्या जाएगा 1 ठीके? फिर 3 गुणा 3 करते हैं हम लोग तो 9 ठीके? 9 जो है वो किसके बराबर होगा? यहाँ पे जो है आप जानते हैं कि 9 जो है वो 4 के बराबर होगा क्यों? क्योंकि जो है 5 जो है 9-4 को अच्छी तरह से डिवाइड कर सकता है 9-4 होता है 5 तो 5 डिवाइड फाइड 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 छीके? तो इस सुझे से यह हो जाएगा यहाँ पे 4 फिर जो है 3 गुणा 4 यानि कि कितने आते हैं? 12 आते वैसे तो 12 आते लेकिन यहाँ पे क्या है हमारा? मॉडिकेशन मॉडिलो क्या है? मॉडिलो फाइड है तो यह किसके एक्वाइलेंट होगा? 2 के बराबर होगा क्यूं? क्यूंकि यहाँ पे जो है 5 जो है वो 10 माइनस 12 माइनस 2 यानि कि 10 को जो है वो अच्छी तरह से डिवाइड कर सकता है क्यूंकि 5 इंटू 2 is equal to 10 होता है ठीके? तो यहाँ पे जो है जब भी डिवाइड करते है न यह वाला यह 5 जो है डिवाइड 12 माइनस 2 यानि यहाँ पे रिवेंडर कुछ नहीं रहना चाहिए ठीके? रिवेंडर कुछ नहीं रहना चाहिए तो इस तरक से यह किसके बराबर हो जाएगा? 2 के बराबर यानि कि अगर 12 आता था तो भी हम लोग कहां लिखले गए? 2 उपर चले गए ठीके? फिर जो है 4 इंटू 2 फिर से आगया 8 तो यहाँ पे भी आया था जिसको हमने 3 लिखा था फिर 4 इंटू 3 12 क्योंकि यहाँ पे जो है 5 डिवाइड 16 माइनस 1 16 माइनस 1 यानि कि 15 और 5 इंटू 3 क्या होता है यहाँ पे? 15 यानि पूरी तरह से जो है हम लोग उसको वो डिवाइड करता है कुछ भी रिमेंडर नहीं बसता है तो यह आ जाता है यहाँ पे 1 ठीक है? यह आ जाता है यहाँ पे 1 देखेंगे यहाँ पे कि जैसे जो है 0, 1, 2, 3, 4 ठीक है? तो जैसे 5 आया तो 0 आ जाएगा 6 देखें यह 7 देखें 8 कि 9 फिर से 10 आया तो 0 आ जाएगा 11 अब यह देखें 12 13, 14, 15 फिर से 0 आ गया जो भी 5 का गुणज होगा ना उसका मान कितना आ रहा है? 0 आ जाएगा ठीक है? होगे 15 अब यह देखे 16, 17, 18, 19 फिर से 20 में 0 आ जाएगा अगर ऐसे संख्या ऐसे गुणज करते जाएगा तो 20 में 0 आ गया 21, देखें 22 23, 24 25 में फिर से 0 26 में 1 आ गया 26 माइनस 1 यानि 25 25 को हम लोग 5 से भाग दे सकते हैं 35 जैसे अगर हमें इंदी वह बनुदो 5 into 5 25 होते हैं तो इस तरह से तो यहां पर जो है जब अगर हमको नहीं पता चले अगर यह जो है कॉंगरंट का जो है हमको नहीं पता चले तो यह मेथड भी आप लोग यूज कर सकते हैं अगर मान लीजें कि कॉंगरंट आपके 6 हो यहां पर multiplication modulo 6 हो यहां plus modulo 6 हो तब भी जो है 1, 2, 3, 4, 5 और 6 5 तक लेते हैं क्योंकि 6 element होते हैं including क्या होता है 0 तो देखे जैसे 6 आया तो 0 आ जाएगा 7 होगा तो यहां पर 1 आ जाएगा फिर 8 होगा तो यहां पर 2 आ जाएगा जैसे अगर संख्याओं को हम लोग जोडेंगे और 7, 8, 9 ऐसे संख्या आएगी 2 संख्याओं को जोडते हैं और उसमें आगया 7, 2 संख्याओं को जोडते हैं तो आगया 8, 2 संख्याओं को जोडते हैं तो यहां पर 6 प्लस 3 आप जानते हैं कि यहां पर आ जाएगा 9 तो यह जो है देखेंगे कि इसके बाद जो है जैसे वारा आया यानि जो भी छे का गुणज होगा छे के गुणज के लिए जो है क्यूंकि six modulo sorry six congruent to zero क्या होता है mod six ठीक है यह किसके base पे लिखते है यह table जो है किसके base पे बनाई है इसके base पे बनाई है कि इसको लेके बनाई है ठीक है तो अगर seven हो एक और यहां पे six आजाएगा ठीक है eight हो तो यहां पे seven आजाएगा तो यह जो है अगर नहीं पता चले कि अभी यहां समझ में नहीं आ रहा है कि a congruent to b mod h का मामला तो पता ही नहीं चल रहा है मौड N का मामला पता नहीं चल रहा है तो यहां से आप पता लगते ज apprendre यह से फांच आए तो वह जीरो के बराभर होता है जह एक के बराभर होता है साथ दो के बराबर होगा, आठ तीन के बराबर होता है, ठीक है, नौ देखे, नौ आये थे, वो चार के बराबर था, दस, ग्यारा, बारा आये थे, तो वो दो के बराबर था, फिर जो है, आपकी सोला आये थे, तो सोला जो है, वो एक के बराबर था, ठीक है, तो सबसे पहले जो हमारा multiplication modulo phi जो है एक दुयाधारी संक्रिया है एक दुयाधारी संक्रिया है ठीक है यह दुयाधारी संक्रिया है और क्यूं क्यूंकि यहां पर जो भी हम लोग यह multiplication modulo phi अगर दो अवयों के बीच में लगा रहे हैं तो सारे मुझे यह group g के ही अवयों जो है प्राप्त हो रहे है इससे बाहर मैं नहीं जा रही हूं ठीक है तो यानि यह संक्रिया कौन सी एक दुयाधारी संक्रिया है और सारे जो सारी क्या है नंबर है पूनांक है तो साच र अगर अगर ऐसे प्रस्ण आते हैं ना तो इनको शब्दों में ही लिखना पड़ता है यहां पर सिरुप टेबल बना लो टेबल बनाने के बाद उनको जो है शब्दों में लिख दो, अब यहां भी बारी आती है आपके प्रतिलोंग की, तो अगर वन का प्रतिलोंग तो वन, ठीके, दो का प्रतिलोंग कितना है, तीन, ठीके, यहां पे जो है, यहां से देखते हैं, दो का प्रतिलोंग कितना है, त ठीक है? और चार का प्रतिलों कितना है? चार. तो हम लोग ऐसे लिखेंगे कि अब 1, 2, 3, 4 के प्रतिलों कौन से हैंगे? एक, तीन, दो, चार है. और वो भी काई, वो भी कौन से अभी है? इस ग्रुप जी के ही ही अभी है, सारे के सारे. ठीक है? यानि कि ये जो है, क्या है? ठीक है यह एक गुरुप है चलिए अबेली के बारे में देखते हैं दो एलिमेंट ले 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 लेते हैं तो 2 मॉल्टिप्लिकेशन मॉडुलो 5 3 ठीक है इस एक्वेलन टू कितना आता है यहां पे 1 और 3 3 into multiplication modulo 2 is equal to be a here than 1 ठीक है क्यों क्योंकि वैसे 6 आता है और 6 is congruent to one modulo 5 ठीक है ऐसे बलेंगे 6 is congruent to one modulo 5 ठीक है कि आपका ग्रुप पर और इस तरह से हल किया जाता है और ये जो है बहुत अच्छी तरह से ध्यान लघेगा कि इसका मतलब क्या होता है क्योंकि इसी के उपर बेश जो हम लोग करते हैं अगर ये भी नहीं ध्यान रहता है तो मैंने आपको पताया था कि इसका मतलब होता है कि n divides a minus b अगर मान लीजी कि नहीं पता चले हां और आप जो है क्या कर लोगो कौन सा है 5 है 6 है 7 है क्या है तो उतने नंबर लेख जो 0 तो एक दो तीन चार अगर छे है तो पांस पकाएंगे फिर जैसे नंबर आते हैं जैसे यहां पर 16 है तो कौन सा होगा एक होगा गिंते जाओ 16 नंबर जो है वो कहां तक रुखता है ठीक है वहां तक रुख जाओ पिर अगर मान लीजी कि आपको मॉडिलो 6 है ठीक है मॉडिलो 6 है और आप जो है मल्टिप्लाइ कर रहे हो अगर 16 आता है तो आप जानते ने कहां तक रुखना है आपको 16 आएगा तो 4 तक रुखना है क्योंकि 16 माइनस 4 आता है 12 और वो डिवाइड पो सकते हैं 6 से ठीक है तो यह है आपके मल्टिप्लिकेशन मल्टिप्लाइब मैंने आपको क्या करा है कि सिधा ही जो है गुरुप का ही एक्जामपल लिया और गुरुप से ही समझाया कि जैसे दोनों चीजें आपको समझ में आजाए यह क्रकार की अलगतर की जो है संक्रिया है कि क्या करती है कि बड़े बड़े जो है इन्फानेट सेट होते हैं उनको जो है श्रंक कर देती है यानि कि छोटा बना देती है कि वर्गों में जो है विभाजत कर देती है यह संक्रिया अगर किसी ग्रूप के उपर लग बोलते हैं कि G is equal to 0, 1, 2, 3, 5 और इसकी संक्रिया जो है multiplication, sorry, addition modulo 6 इसको पढ़ते ही ऐसे हैं ठीक है प्लस 6 नहीं पढ़ते हैं क्या बोलते हैं? addition modulo 6 ही पढ़ते हैं कि जनक, कि जनक ग्याद कीजिए ठीक है? तो 0 तो आप जानते हैं कि 0 का जनक जो है कुछ भी नहीं हम लोग स्टार्ट करेंगे 1 से ठीक है? हम लोग स्टार्ट करेंगे 1 से तो 1 का जो है घात 1 तो 1 ही है ठीक है? 1 की घात 2 यानि कि 1 प्लस modulo 6 addition modulo 6 आ जाता है 2 चले काम बन रहा है यहाँ पर जो है 1 यहाँ जाता है 3 चले कोई प्रॉब्लम नहीं है 3 आ रहा है लेकिन जनक जो है ग्याद करना है ठीक है न? इसका मतलब क्या है? जनक ज्याद करने का मतलब क्या है यहाँ पर? कि ऐसा अवेव ज्याद करना है जिससे सारे जो है अवेव जनित होते हों तो यह आगा एक दो तीन चार कली चार आ रहा है लेकिन 5 तो यह यहाँ पर है ट्वार है पांच है ठीक है और वन की पावर्ट सेक्स मैंने का था न? यह पावर लगानी का मतलब क्या है? उतने लिए बार संक्रिया करा रहे है ठीक है न? बहुत भाट नहीं है और जो यह आर्थमैटिक वाली घहात नहीं है यह वह कह है यह लिए लोग इसमें जिरो के बड़ावर होता है यह ना देखे 5 और 6 पर कहां पर आगे जिरो पर आ रहे हैं तो सारे अब यह आ गया एक दो तीन चार पांच भी आ गया यानि कि यह क्या है जो इसका वन क्या है इसका जनक है एक जो है वो जी का जनक है जी का जनक है और इसका जो है अब जी का जनक भी है और इसका order भी अगर लिखना चाहे तो order कितना है यहाँ पर 6 ठीक है और इसी प्रकार से जो है हम लोग 2,3 2 3 4 5 2 3 4 5 2 3 4 5 जो है इनके order भी ज्याद कर सकते हैं ठीक है चले मैं यहां पर जो जनक तो बता दिया इसका एक जनक है और उसके जो है order कितना है यहां पर 6 है लेकिन 2 के बारे में अगर विचार करें यहां पर जो आपका अब तू है तो 2 की घात 1 तो 2 ही आ रहा है 2 की घात 2 यानि कि इसको जो है 2 को 2 से अगर संक्रिया कराते है तो 4 आता है चलो ठीक है लेकिन 3 बार अगर संक्रिया कराते हैं तो यहां पर 6 आता है लेकिन वो किसके बराबर होगा 0 के बराबर होगा तो इसका 2 का order कितना हो जाएगा यहां पर 3 विफिशार करें तो यह है ठीजार कें गात 1-3-2 यानि यह आ जाेगा पिर से आपके ep anagati डिसके बड़ावर होता है तो यहां पर ही यहां पर नूजह है फॉर का करेंगे फिर 5 का खРЕ helpful अगर 4 का करते हैं तो 4 की कोटी भी कितने आएगी 3 जितनी आएगी 4 प्लस 4 प्लस 4 बारा बारा यानि की कॉंगरेंटू 0 मोडिलो 5 ठीक है तो इस प्रकार से जो है वो होगा ठीक है और फिर 5 का भी ग्यात कर सकते हैं हम लोग तो यह देखें किस तरह से जो है इसके जनक और यहां पर जो है कोटी ग्यात की जाती है ठीक है कोटी ग्यात की अब इसके बाद आप जानते इसका ओडर यह आ गया तो देफीनिटली हो जो है आपके जो है यहाँ पर तू जो है इसका जनक नांगा कोशिश करना कि सारे अभयवाथ हैं कि नहीं ठीक है फोर और पाय के लिए आप होँ जो है वह कोशिश कर सकते हो तो यह रिसंद और कुछा आपकी किता में भी दिये हुए हैं जो आप खुद कर सकते हो